खुश रहने का सबसे बड़ा मंत्र ये है कि आपको उम्मीद अपने आप से करनी चाहिए, किसी ओर से नहीं। छोड़ दो, किस्मत की लकीरों पर यकीन करना, क्योंकि जब लोग बदल सकते हैं तो किस्मत क्या चीज है, परिवर्तन से घवराना और संघर्ष से डरना, इनसान की सबसे बड़ी कायरता होती है, ये सोच होती है, हम लोगों की, की एक अकेला क्या कर सकता है, पर देखो, उस सूर्य को जो अकेला ही चमकता है, सेवा तो सभी लोगों की करनी चाहिए, लेकिन आशा किसी से भी नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि सेवा का कोई वास्तविक मूल्य नहीं होता है, इस दुनिया में लोगों को सब कुछ मिल जाता है, लेकिन लोगों को अपनी गलती नहीं मि लेकिन खुश होकर काम करोगे तो खुशी और काम्याबी दोनों ही मिलेगी। अगर आपको भरोसा इश्वर पर है तो जो लिखा है तकदीर में वहीं पाओगे। लेकिन अगर भरोसा खुद पर है तो वहीं मिलेगा जो आप चाहोगे। आप कभी भी इंतजार मत करो, क्योंकि जितना तुम सोचते हो, हमारा जीवन उससे कहीं अधिक तेजी से निकल रहा है। अगर जिन्दगी में काम्याब होना चाहते हो, तो बोलने से ज्यादा सुनने की आदत डालो। लोग चाहते हैं कि आप बहतर करें, लेकिन वो कभी नहीं चाहते कि आप उनसे बहतर करें। हुनर तो सब में होता है, फर्क, बस इतना होता है, किसी का छिप जाता है, तो किसी का छप जाता है। हमारी زندگी साइकिल चलाने के जैसे है, अगर आपको बैलेंस बनाए रखना है तो आपको चलते रहना ही होगा। जीवन में कोई भी रास्ता अपने आप नहीं बनता है, हम लोग अपना रास्ता खुद बनाते हैं, इसलिए हम लोग जैसा रास्ता बनाते हैं, हमें वैसी ही मन्जिल मिलती है। जिवन में अगर एक बार जो फैसला कर लिया, तो फिर मुड़कर कभी मत देखना, क्योंकि बार बार मुड़कर देखने वाले कभी इतिहास नहीं बनाते हैं, मौन रहना किसी इंसान की कमजोरी नहीं, बलकि उसका बड़कपन होता है, क्योंकि जिसको सहना आता है, उसको कहन भी आता है, कलम तभी साफ और अच्छा लिख पाती है, जब भजुक कर चलती है, यही हाल जिन्दगी में इंसान का होता है, अगर आप में अहंकार है, और आपको गुस्सा बहुत आता है, तो जिन्दगी में आपको किसी और दुश्मन की कोई जरूरत नहीं है, कि जब हमारी सोच सकारात्मक होगी, तभी हमको सफलता मिलना शुरू होगी, जीवन में तीन चीजें जरूर अरजित करें, विश्वास, संतोश और स्वास्थि, क्योंकि विश्वास सबसे अच्छा संबंध है, संतोश सबसे बड़ा धन और स्वास्थि सबसे बड़ा पहार है